नमस्कार दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंकनिफ्टी कल 16 अगस्त यानी कि शुक्रवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में दोस्तों निफ्टी और बैंकनिफ्टी, आपको यकीन नहीं होगा, आप चेक करना जाके, बैंक निफ्टी टोटली 100-200 पॉइंट के अंदर घूमती रही। मतलब इतनी साइडवेज मार्केट बहुत ही कम बार देखने को मिलती है। इसका मतलब दोस्तों क्या है, मार्केट गिर जरूर रही है लेकिन यहाँ पे हर एंड पॉइंट पे लोग क्या हो रहे हैं, कंफ्यूज हो रहे हैं। देखिए एक डोजी कैंडल कब बनती है, डोजी कैंडल दोस्तों तब बनती है जब दोनों साइड यानी कि बायर और सेलर कंफ्यूज रहते हैं, ठीक है। तो ये इतनी कंफ्यूजन थी लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। मैंने बोला भी था कभी डेटा नेगेटिव हो रहा है कभी पॉजिटिव हो रहा है। मैंने एक बार कोशिश भी की थी लेकिन मैं फिर निकल गया और आराम से देखा मार्केट को, कहीं पे भी नहीं गया। और जाना भी लाजमी था क्योंकि दोनों की एक्सपायरी थी, निफ्टी बैंकनिफ्टी दोनों की एक्सपायरी थी कल, और एक्सपायरी दोनों की मिल जाए ऑप्शन सेलर को, इससे अच्छा और क्या हो सकता है। उन्होंने मार्केट को बिल्कुल साइडवेज किया और दोनों साइड से थीटा खाया दबा के, इसीलिए जो ऑप्शन बायर था उसको काम करने का फायदा नहीं था। अब एक चीज मैं आपको और बता देता हूं, साइडवेज मार्केट दोस्तों मान लीजिए मार्केट ऐसे घूम रही है, वो भी एक साइडवेज मार्केट ही है, लेकिन दिक्कत क्या है, इस साइडवेज में और इस साइड में फर्क इतना है कि जब ये ऐसे साइडवेज होती है तो थोड़े थोड़े स्विंग बनते हैं, मोमेंटम होते हैं 400, 300, 400 पॉइंट के, और इसमें कैप्चर किया जाता है, स्कैल्पिंग कर सकते हैं। लेकिन इतनी साइडवेज मार्केट में कि 100-150 रेंज की बना दे तो कुछ भी नहीं कैप्चर किया जाता। अब देखिए ना, कल बहुत सारे लोग ट्रैप होने वाले हैं। ए, हमने क्या क्या डिस्कस किया था वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। पहले ये देख लेते हैं कल कैसा मोमेंटम हो सकता है। पहली चीज देखिए भाई, कल के बाद तीन दिन की, दो दिन की छुट्टी है और तीसरे दिन है रक्षाबंधन, और रक्षाबंधन वाले दिन छुट्टी तो नहीं है लेकिन वॉल्यूम मुझे नहीं लगता कि ज़्यादा लोग इंटरेस्टिंग रहेंगे। और ये मैंने लास्ट वीडियो में भी, लास्ट टेलीग्राम मैसेज में भी अपडेट किया था कि भाई लोग इंटरेस्टेड नहीं है क्योंकि आगे 3-4 हॉलीडेज हैं। तो 3 दिन का आपको स्पेस मिल रहा है और टाइम देखिए ज़बरदस्त लगेगा, तो पोजीशन होल्ड करके किसी भी हालत में नहीं जाना है, किसी भी जीरो हीरो के चक्कर में नहीं पड़ना है। ये मेरा पर्सनल व्यू है क्योंकि ज़्यादा छुट्टियाँ हैं। अब प्रॉब्लम क्या है कल की दोस्तों, देखिए बहुत सारे लोगों की एनालिसिस आपको क्या मिलेगी, मार्केट ने एक रेंज बनाई है, इसका लो ब्रेक होगा तो पुट साइड, हाई ब्रेक होगा तो कॉल साइड। बहुत ज्यादा लोग ट्रैप होने वाले हैं ऐसा मुझे लगता है, और ये बहुत बार होता भी है क्योंकि ब्रेकडाउन मार्केट साइडवेज है और ब्रेकडाउन हुआ, बहुत ज्यादा लोग ये सोचेंगे कि मार्केट ब्रेकडाउन हुआ है और बहुत देर से साइडवेज थी तो अच्छा मोमेंटम मिलेगा। ये बात सबको पता है भाई, और जो बात सबको पता होती है ना शेयर मार्केट में, वो चीजें होती नहीं है। सिंपल सा दोस्तों एनालिसिस रखिएगा कल के लिए। एकदम अगर रेंज से ब्रेकडाउन होता है, क्लोजिंग आई है उन्नीस हजार सात सौ छियालीस, उनचास हजार सात सौ छियालीस पे, सॉरी, ठीक है।
एकदम अगर ब्रेकडाउन होता है बिल्कुल भी मत सोचिएगा पुट साइड जाने की, एकदम अगर ब्रेकआउट होता है फ्लैट खुल के तो भी मत सोचिएगा पुट साइड जाने की। हमको दोस्तों कहीं पे भी ओपन हो, फ्लैट गैप अप ओपन हो, फ्लैट हो या गैप डाउन ओपन हो, हर सिचुएशन में एक मोड चाहिए मार्केट के अंदर। अगर मोड मिलता है तो हम काम करेंगे, अदरवाइज मार्केट को एक दो दिन तक इग्नोर कर दीजिए, क्योंकि मार्केट ट्रैप कर सकते हैं बहुत सारे लोगों को। मोड से दोस्तों मेरा क्या मतलब है, देखिए ध्यान से सुनिएगा बात को, ये हर स्टॉक में भी लागू होता है, इसको प्राइस एक्शन भी बोल देते हैं, कुछ भी बोल सकते हो आप, क्योंकि लेकिन अच्छी चीज है ये। आज जो मैं आपको बता रहा हूँ ये आपको आगे भी काम आने वाला। मोड से दोस्तों मेरा मतलब है मार्केट यहां से यहां तक फ्लैट गिरी, फिर मार्केट ने एक थोड़ा सा मोड़ दिया और फिर से ब्रेकडाउन हुआ, फिर से एक मोड़ दिया, फिर से ब्रेकडाउन हुआ, फिर से एक मोड़ दिया, फिर से ब्रेकडाउन हुआ। तो ये मोड अगर हमको कहीं पे भी मिलता है, इसको मैं दूसरी भाषा में भी समझा सकता हूं दोस्तों, लेकिन ज़्यादातर व्यूवर्स को समझ में नहीं आएगा, इसलिए मैं थोड़ा सा सिंपल करके बता रहा हूं। जब मार्केट ऐसे फंसती है ना तो ये चीज़ें बहुत काम आती है हमारे, ठीक है। तो जब भी हमको मोड मिलेगा कल की मार्केट में तब काम करने का फायदा है, अदरवाइज दोस्तों ये अगर ब्रेकडाउन करती है तो सबको पता है ब्रेकडाउन हुआ है और ये फेक ब्रेकडाउन हो जाएगा, मार्केट सौ डेढ़ सौ पॉइंट एकदम से मूव करके और वापस रिकवरी कर सकते हैं, जिस तरीके से ग्लोबल मार्केट भी हमको पॉजिटिव दिख रही है इस तरीके से, ठीक है। तो एकदम से ब्रेकडाउन होते ही हमको पुट साइड प्लान नहीं करना है। अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुलती है 19,650 के नीचे निकल के एक, यानी कि एक बार फिर से इसको रिटेस्ट कर देती है, एक हल्का सा प्राइस एक्शन बना देती है, तो ही हम, तो ही मैं 50-60 पॉइंट का 80 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए पुट साइड जाना पसंद करूँगा। सिंपल से ऊपर भी ऐसे ही है, अगर बैंक निफ्टी फ्लैट खुल के 49,850 के ऊपर निकल के या तो फिर मूविंग एवरेज को टच करे या फिर कहीं से भी अगर थोड़ा सा वापस घूम के ब्रेकआउट देती है, यानी कि वापस स्विंग के ऊपर निकलती है, तो ही मैं 50-60 पॉइंट का 80 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to two ही मिलेगा, क्योंकि ऊपर एक स्विंग ये बन गया, एक स्विंग ये बन गया, वन इस टू टू भी मुश्किल है। वन इस टू वन पहले हाफ में हमको वन इस टू वन मिल सकता है, यानी कि अस्सी नब्बे पॉइंट, सत्तर अस्सी पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के तकरीबन नब्बे सौ पॉइंट के टारगेट के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। ये दोस्तों फ्लैट ओपनिंग की सिंपल एनालिसिस थी। अब बात आती है गैप अप और गैप डाउन की, जिसमें बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे। वो इसलिए होंगे क्योंकि फ्लैट में तो सबको पता है ब्रेकडाउन होते ही पुट साइड, ब्रेकआउट आते ही कॉल साइड, साइड, क्योंकि साइड साइडवेज रेंज है। लेकिन गैप अप गैप डाउन खुल गई तो क्या प्लानिंग करेंगे? देखिए ध्यान से सुनिएगा, अगर दोस्तों मार्केट गैप डाउन खुल गई ना तो जो आज का लो है ये रेजिस्टेंस का काम करेगा। अगर मार्केट गैप अप खुल गई तो ये आज का जो ये हाई है इस रेंज का, ये सपोर्ट का काम करेगा। बात को समझ रहे हो? मान लीजिए गैप डाउन खुली, गैप डाउन खुल के अगर रिकवर करती है तो इस पॉइंट को टच करके वापस गिर सकती है, ठीक है। गैप अप खुली, अगर डाउन साइड आ रही है तो इस पॉइंट को टच करके वापस रिकवर कर सकती है, क्योंकि ये सपोर्ट का काम करेगा।
अब मोड आपको यहाँ पे भी दिखेगा, अगर आप ध्यान से देखोगे मार्केट जब गैप डाउन खुलेगी, रिकवरी थोड़ा सा करेगी और डायरेक्टली फिर से नीचे आएगी, तो एक मोड हमको मिल गया। जैसे ही दिन का लो टूटेगा तो मैं पुट साइड प्लान करूंगा सत्तर अस्सी पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। ऐसे ही अगर गैप अप खुली, गैप फिल किया, मोड काटा और फिर से अगर दिन का हाई ब्रेक करेगी तो ही मैं अस्सी सत्तर अस्सी पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के कॉल साइड प्लान करूंगा। लेकिन गैप डाउन खुलने पर हमको बुलिश कब होना वो भी सुनिएगा ध्यान से। मान लीजिए गैप डाउन खुल गई, तब तक बुलिश नहीं बनेंगे जब तक ये आज का जो क्लोजिंग प्राइस है इसके ऊपर निकलना शुरू नहीं कर देती है, तब तक हमको बुलिश नहीं बनना है, ठीक है। या फिर बुलिश हम तब बनेंगे, मान लीजिए सीधा गैप डाउन खुली और नीचे आना शुरू हो गई, एकदम से खड़ी खड़ी तो गिरेगी नहीं, थोड़ा सा नीचे आके अगर कोई भी स्विंग बनाती है तो हम पुट साइड प्लान कर लेंगे और हमारा जो रिकवरी पॉइंट रहेगा वो राउंड लेवल रहेगा, यानी कि उनचास हजार सौ, उनचास हजार, ये हमारा दोपहर बाद रिकवरी पॉइंट रहेगा, यानी कि इससे पहले हम रिकवरी का प्लान नहीं करेंगे। और रिकवरी दोस्तों हम तब प्लान करेंगे, मान लीजिए गैप डाउन खुल के अगर नीचे ही जाती जा रही है और जब ये वापस दिन का हाई ब्रेक करेगी तो जो गैप होगा उसको फिल करने तक का ही हम रिकवरी का प्लान करेंगे। लेकिन एक मोड़ कटना भाई बहुत ज्यादा जरूरी है, खासकर ऐसी मार्केट में जब डाइसी क्लोजिंग होती है। I hope आपको ये पॉइंट समझ में आया होगा। ऐसे ही दोस्तों गैप अप की बात है, मान लीजिए गैप अप खुल गई, हम तब तक नेगेटिव नहीं बनेंगे जब ये आज, जब तक ये आज का जो क्लोजिंग प्राइस है इसके नीचे मार्केट नहीं निकलना शुरू कर देती है। अदरवाइज यहां से क्या होगा, क्या बताया था मैंने अभी, यहां से मार्केट रिकवर कर सकती है। और गैप अप खुल के मार्केट नीचे ही ना आए तो क्या कर सकते हैं, उसके लिए भी एक इलाज है। पहला स्विंग जो हमको दिख रहा है दोस्तों वो दिख रहा है पचास हजार पे। चलिए मैं मार्किंग कर देता हूं पचास हजार पे। आज की वीडियो थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है दोस्तों एनालिसिस के हिसाब से, क्योंकि ये चीज़ें बहुत कम बार सीखने को मिलती है, ऐसी मार्केट बहुत कम बार साइडवेज होती है, ठीक है। पहला रेजिस्टेंस दोस्तों हमको मिलेगा पचास हजार के आसपास, दूसरा रेजिस्टेंस हमको मिलेगा पचास हजार तीन सौ पे, यानी कि जितने ही मोड़ कटे हैं वहां पे हम रेजिस्टेंस मार्क करें। ऑप्शन चेन के में भी मैं आपको दिखाऊंगा। मान लीजिए गैप अप खुली बैंक निफ्टी, गैप अप खुलने के बाद नीचे ही नहीं आई तो एक सिंपल सा है, मार्केट को ऊपर जाने देंगे, जहां पे भी ये टच करके वापस नीचे घूम के आएगी और फिर से उस हाई को ब्रेक करेगी, तब हम बुलिश बनेंगे। दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के या स्विंग का लो स्टॉप लॉस डाल के 200-300 पॉइंट के टारगेट के लिए बैंक निफ्टी में तब बुलिश बनूंगा। सेम चीज दोस्तों डाउन साइड भी लागू होती है, ठीक है। अगर किसी को वीडियो समझ में ना आए तो दोबारा से देख लीजिएगा। और ये जो मैंने चीज़ आपको बताई है ये आपको हमेशा काम आने वाली है, आज आज के एनालिसिस में काम नहीं आने वाली है, ठीक है। चलिए निफ्टी का देखते हैं। निफ्टी की दोस्तों क्लोजिंग आई है उनचास हज़ार एक सौ तैंतालीस पे, हाँ उनचास हज़ार एक सॉरी माफ़ कीजिएगा चौबीस हज़ार एक सौ तैंतालीस पे। और जो हमने डिस्कस किया था वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ग्यारह बजे के आसपास मैंने बोला था डेटा निफ्टी का नेगेटिव है, बैंक निफ्टी का फ्लैट है। और फिर देखिए मैंने क्या बोला था साढ़े ग्यारह बजे, मुझे लगता है आने वाले पाँच छः दिन में छुट्टियाँ ज़्यादा, इस वजह से वॉल्यूम कम है मार्केट में, क्योंकि सबको पता है जब छुट्टियाँ जाती हो तो टाइम डीके ज़्यादा लगता है। ब्रेकआउट ब्रेकडाउन लाइन मैंने पोस्ट किया था, एक स्टडी भी मैंने कोशिश की थी इसमें काम करने की, लेकिन दस बीस पॉइंट ही मुझे मिले, फिर मैं निकल गया क्योंकि मार्केट काफ़ी साइडवेज थी। हालांकि स्टडी में ज़्यादा टाइम डीके नहीं लगा था, बाद में बिल्कुल ही मार्केट जब रेंज में फंस गई तब दिक्कत हुई थी, लेकिन मैं मैं रिस्क नहीं लेना चाहता भाई, मैं निकल गया था। और वैसे भी दोस्तों ये पेपर ट्रेड थी, इसमें ज़्यादा कुछ प्रॉफिट लॉस होता नहीं, लेकिन जो पेपर ट्रेड का पोर्टफोलियो उसमें भी ड्रॉ डाउन आता है, ठीक है। फिर मैंने अपडेट किया साढ़े बारह एक बजे के आसपास कि बैंक निफ्टी का डेटा पॉजिटिव बन गया था, बैंक निफ्टी का फ्लैट था, तभी भी एफ I D H की मैंने सेलिंग परचेजिंग का डेटा अपडेट किया था। आप ज्वाइन ज्वाइन कर सकते हो दोस्तों, ये चैनल बिल्कुल फ्री है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको रीजनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, कृपया करके लिंक से ही ज्वाइन करें और सीखने के लिए आए भाई, कॉल टिप्स के लिए ना आए। यहाँ पे डेटा वगैरह, मेरा पर्सनल व्यू क्या है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है, ये पोस्ट करने की मैं कोशिश करता हूँ समय समय पर लाइव मार्केट में, तो आप ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। अगर आप सर्च करोगे तो इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे तीन चार गुना ज़्यादा दिख सकते हैं, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं, उनकी पोस्ट पर ऐसे व्यूज नहीं मिलेंगे चालीस हज़ार, पचास हज़ार, साठ हज़ार, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर है। ना तो भाई मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से भाई किसी को एक पैसा कॉल टिप्स के लिए ना दें। चलिए निफ्टी को देखते हैं। अब निफ्टी का डेटा पॉजिटिव क्यों हो गया था भाई, क्योंकि ये लाइन हमने लास्ट वीडियो में मार्क की थी कि यहाँ से मार्केट ने गैप अप लगाया था और gap as a support resistance. Market जैसे ही इस रेंज में आई, इसको टच करके धीरे धीरे मार्केट ने रिकवरी शुरू किया। यहीं पे थोड़ा सा डेटा पॉजिटिव हुआ था, लेकिन इतना ज्यादा रिकवरी नहीं आया कि दिन के हाई को ब्रेक कर सके। सिंपल एनालिसिस है भाई, निफ्टी में भी हम वही स्ट्रेटेजी अप्लाई करेंगे। क्लोजिंग आई है 24,143 पे, अगर फ्लैट खुलती है 24,100 के नीचे निकलती है, कोई स्विंग बनाती है तो टारगेट हमारा राउंड लेवल 24,000 का है, यानी कि 100 पॉइंट का टारगेट है, 20-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। अब कॉल साइड में थोड़ी सी दिक्कत इसलिए है निफ्टी में क्योंकि गिरी है तो रेजिस्टेंस बन गए मार्केट में। पहला रेजिस्टेंस तो यही बन गया ये 24,220 पे। अब 24,143 पे क्लोजिंग आई है तो बुलिश में पहले बुलिश तभी बनूंगा जब निफ्टी फ्लैट खुले, गैप अप खुले, ब्रेकआउट दे 24,220 के लेवल का, एक मोड़ खाए, एक मोड़ खाने के बाद मेरा 200 दिन की मूविंग एवरेज तक यानी कि 24,300 तक का टारगेट हो जाएगा। 20-30 पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। अगर गैप डाउन खुल जाए, मान लीजिए सीधा 24,000 के आसपास खुल गई, 24,000 को ब्रेकडाउन भी कर दिया, तो ये मत सोचिएगा कि 24,000 का ब्रेकडाउन केवल आपको दिख रहा है, सबको दिख रहा है। हम तब नेगेटिव बनेंगे जब 24,000 का लेवल ब्रेकडाउन होने के बाद एक हल्का सा स्विंग बना दे, एक मोड़ काट दे। मोड़ ये हो सकता, ये देखिए घुसना नहीं है मार्केट के अंदर भाई, ऐसा नहीं है कि मार्केट खुलती है आप घुस गए, आपको खुलती प्राइस एक्शन नहीं दिखेंगे। जो लोग आपको नौ बज के दस मिनट, नौ बज के बीस मिनट पे, तीस मिनट पे कॉल टिप्स देते हैं, उनकी भरोसा मत कीजिए। इतनी जल्दी से कोई भी स्ट्रेटजी लागू नहीं होती है, एक घंटे में तो मार्केट सेटल होती है। और जो ये आपको स्विंग बनेंगे, कम से कम ये स्विंग दिखने में आपको द, पाँच से चार से पाँच कैंडल तो मिलेंगी। और जब ये चार से पाँच कैंडल का समय बीतेगा तो एक घंटा डेढ़ घंटा ऑलरेडी मार्केट में बीत जाएगा। बात को समझ रहे हो, यानी कि दस साढ़े दस बजे के बाद बाद ही हमको ये स्विंग देखने को मिल सकते हैं ग्यारह बजे के आसपास। तो उससे पहले शांत रहिएगा, अगर गैप अप गैप डाउन खुल जाए तो ठीक है। स्विंग देखना सिंपल, चौबीस हजार के नीचे कोई स्विंग बनता है तो नेगेटिव बनेंगे, अदरवाइज नहीं बनेंगे। ऐसे ही अगर गैप अप खुल गई या तो थोड़ा सा नीचे आए या फिर ऊपर जाए, कहीं पे भी अगर मार्केट कोई प्राइस एक्शन बनाती है तभी फॉलो करेंगे, अदरवाइज दोस्तों तीन चार दिन तक मार्केट को आप होल्ड कर सकते हो, अभी कोई खाई नहीं मची है अपनी मेहनत के पैसे को बर्बाद करने की, ठीक है। उसके बाद जो क्लोजिंग आएगी उसके बाद एनालिसिस करेंगे, वीकली एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे अब की बार, क्योंकि मार्केट में थोड़ी सी गिरावट हुई है। हाँ, और इस गिरावट को अडानी के मामले से बिल्कुल भी मत जोड़िएगा, ये गलतफहमी मत पालिएगा, ये सिंपल प्रॉफिट बुकिंग होती है, ठीक है, क्योंकि डे टाइम फ्रेम में प्राइस एक्शन डाउन साइड बना हुआ है और ये कभी भी वापस मुड़ सकता है, मुड़ते ही डब्ल्यू पैटर्न बन जाएगा और फिर से मार्केट रिकवरी करना शुरू कर देगी, ठीक है। इसके बारे में हम इन डिटेल में डिस्कस करेंगे कल की मार्केट बंद होने के बाद, वीकली एनालिसिस करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। ऑप्शन चैन पढ़ लेते हैं एक बार। नई एक्सपायरी शुरू हुई है भाई निफ्टी बैंकनिफ्टी के, तो इतना कुछ मिलेगा नहीं। और एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ टाइम डीके किस साइड कितना गया है, आप खुद देखिएगा, चौंसठ रुपए इस साइड गए, अस्सी रुपए इस साइड गए, फ्लैट। अब आप खुद सोचिए भाई ये लोग क्यों मार्केट को घुमाएंगे एक्सपायरी वाले दिन, इनको बैठे बिठाए सौ सौ पॉइंट दोनों साइड से मिल रहे हैं। तो अब नई एक्सपायरी दोनों इंडेक्स की शुरू हुई है तो भाई क्या ही मिलेगा इतना कुछ ऑप्शन चैन में, लेकिन फिर भी देखते हैं। आप ये देखिए कि जो अगली एक्सपायरी थी ना, अगले हफ्ते की एक्सपायरी, उसमें भी तीस तीस चालीस चालीस पॉइंट का टाइम डीके लगा, यानी कि जिसने अगली एक्सपायरी को भी शॉर्ट किया होगा ना वो तो बिल्कुल सेफ था, फिर भी उनको चालीस चालीस पॉइंट मिल गए, वो भी पोजीशन को काट के भाग गए होंगे। अब आपको रेजिस्टेंस दिखेगा चौबीस हज़ार दो सौ पे, चौबीस हज़ार तीन सौ पे, तो दो सौ, दो सौ बीस के ऊपर निकलने के बाद तीन सौ तक का टारगेट और नीचे सौ के नीचे निकलने के बाद चौबीस हज़ार का टारगेट, ठीक है। उसके बाद दस बजे के बाद हम ऑप्शन चैन देखेंगे, उससे पहले देखने का फायदा नहीं है क्योंकि मार्केट सेटल होने देंगे, कहाँ प्रीमियम बन रहे हैं, कहाँ ओपन इंटरेस्ट बन रहा है, उसके बाद ही डिस्कस करेंगे। डेटा मैं अपडेट करने की आपको पूरी कोशिश करूंगा। बैंक निफ्टी में देखिएगा भाई ढाई सौ से ज़्यादा पॉइंट इस साइड, डेढ़ सौ से ज़्यादा पॉइंट इस साइड, क्यों भाई वो लोग क्यों आपको मोमेंटम देंगे, इसलिए भाई। और अगली एक्सपायरी में भी देखना, बैंक निफ्टी में भी आपको टाइम डीके देखने को मिलेगा, दोनों साइड, कॉल भी पुट भी दोनों साइड। और भाई साहब एक सौ छप्पन पॉइंट <laughs> बात को समझ रहे, ये थीटा डीके है भाई। तो सिंपल है, बैंक निफ्टी में आपको रेजिस्टेंस सीधा पचास हज़ार पे दिख रहा है, नीचे उनचास हज़ार पाँच सौ पे दिख रहा है। इस रेंज से निकलने के बाद अच्छा मोमेंटम आ सकता है। इतना कुछ ओपन इंटरेस्ट बैंक निफ्टी में नहीं है, निफ्टी में ठीक ठाक है। दोनों का हम मार्केट खुलने के बाद डेटा चेक करेंगे, उसके बाद मैं आपको अपडेट करने की कोशिश करूंगा, क्योंकि नई एक्सपायरी शुरू है तो अभी ऑप्शन चेन देखने का फायदा नहीं है, ठीक है, क्योंकि ओपन इंटरेस्ट इतने बने नहीं है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं तक था, आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जरूरतमंद लोगों को वीडियो आसानी से पहुंच जाए। आज जो चीज़ें मैंने आपको बताई है, नया सीखने को मिला होगा, कमेंट करके जरूर बताइएगा और वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि बाकी सब भी देखने को देखकर सीख सकें फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।